बुलिटिन में सबसे पहले बाद जनवाश्टमी की आप सभी को जनवाश्टमी की हार्दिक बदाईयां सिरनगर से लेकर मतुराव और विंदाववन से लेकर मुंबई तक देश में आज कृष्टन भक्ति के रंग में देश रंगा हुआ नजर आ रहा है मंदिरों में जैक नायलाल की गून सुनाई दे रही है जनवाश्टमी के मौके पर मंदिरों की खास अजावट की गई है यहां रादे कृष्टन के दर्शन के लिए सुबह से भक्तों की भीड दिखाई दे रही है देश भर में जनवाश्टमी की रौनक है मंदिरों को रंग बिरंगी रोश्टमी से सजाई गया है सरधालू उस्सा ही थें दिल्ली से लेकर बंगलूरू तक मंदिरों में लंबी लाइने दिखाई दे रही है इस चार तस्वीरें आपने देखी मतुरा, दिल्ली, बंगलूरू और नुड़ा की और आपको दिखाते हैं देश भर में जनवाश्टमी के जस्न की छे और खूब सुरत तस्वीरें जहां दिल्ली में जन्माश्टमी की धूम है, बंगलूर में जन्माश्टमी के रंग आप देख सकते हैं कितने शांदार हैं, उधर किष्ण जन्म भूमी मतुरा का नजारा सबसे शांदार, और मुंबय में दही हांडी का जोस लाजवाब है, इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से देश पूरे जस्म में दूबा हुआ है, उज्जयन में जन्माश्टमी के मौके पर मंदिरों में पूजा अर्जना का दौर जारी है, तो जबकि द्वारका में जन्माश्टमी के पूजा अर्जना के लिए लोग दूर दूर से आपको मतुरा ले जलते हैं जहां स्रीक्रिष्ण मंदिर से जूड़ चुकी हैं हमारी समवादाता जोती मिश्ट्रो देश भर में पूरे जोश, हर्ष और उत्सा के साथ आज श्रीक्रिष्ण जन्माश्ट्मी का पर मनाया जा रहा है और आज हम मौजूद है खुद श्रीक्रिष्ण की जन्म भूमी यानि मतुरा मी श्रीक्रिष्ण जन्म स्थली पे आज देख सकते हैं कि अश्टमी के मौके पर जनमाश्टमी के मौके पर देश और दुनिया से अलग-अलग शेहरों से जो भीड है वो यहां बड़ी संख्या में उमर रही है मुख्यमंत्री योगिया दतिनाथ भी यहां शाम को दर्शन करने आएंगे और ऐसे में भगवान श्री कृष्ण जो कि विश्णू जी के आठवें अवतार माने जाते थे उनका जनमदन मनाने के लिए भक्त जो है वो भारी संख्या में यहां पर आज पहुंच रहे हैं जो नजारा है वो बेहत ही खुबसूरत है मंदर को दुलहन की तरह सजा दिया गया है और भक्त पूरी तरह से उत्साहित हैं कि रात बारा बजने के बाद लड़ू गोपाल को जूला जूला कर उनका जन्म दिवार्ट के पंच प्रण के रुप में हम सब को दिया हमें एक करेंगे घुलानी का अंसर कहीं नहीं चोड़ेंगे और साथ साथ गरीवी का अन्मूलन करने के साथ ही अपने करपप्यों के लिए हर नागरिक अपने प्रण करके भारत को दुनिया की एक महाताकत की रुप में स्थाथिक करेगा आप्यात्रिक और सानस्कृतिक धरोवर की रक्सा कि भारत को दुनिया के सामने भारत की धरोवर को छोड़े बनाए रखते में पैस्विक नच पर भारत की नचतिश्था को स्थापित करने का ये वही अभियान है जिस अभियान में कभी भारत के जारों वर्सों की योग की विरासत को विष्व योग तिवस्त के रूप में प्रणामुंत्री मोधी जी के प्रियास से युए लोग के द्वारा उसी मानिता प्रदान की जाती है नचतिव यूजिस्वक के गाराव प्रणाम पिष्व के मोध के एक जाती है वकiva तो दुनिया का आकरशोन का खेदर भन रहा है एक महीने में एक प्रूड सुफ़ान प्रणाम प्रुस्तु चंão की क्या इस Спि़्व ना इसक्ति होएं और योत्याधाम फिर से त्रिता युक का स्वण हम सब को करा रहा है। हम सब अग्वान से क्रिष्ण के उनों का पालन अपने जिवन में करें इस विश्वास के साथ आप सब के उच्छों में भूसे की कामना करते भी मैं अपनी पाने को यहीं देखा हूं पिराम जैजैस। तो आप सुन रहे थे सीम योगी आदित्यनाद को जो मतरा पहुँचकर सभी को उनोंने स्रिक्ष्ण जन्माश्टमी की विधाई दी और इससे पहले उनोंने पूजर जना की। और मतरा के बाद अब आपको लिए चलते हैं दिल्ली के इसकौन मंदिर में जहां कृष्ण भक्त आस्था में जूमते नजर आए। देखिए हमारी एश्प्रिस रिपोर्ट। सुसजित की और तमाम कृष्ण भक्त जो हैं वो इसक्ष्ण भक्ति के गीत में डूबे वे नजर आ रहे हैं हरे रामा हरे कृष्ण के बजनों से लगातार यहां गुंजाय मान और लगातार कृष्ण भक्ति में जूमते वे आपको कृष्ण भक्त यहां पर नजर आ रहे ह जो है जो है बहुत ही पुर्ण तिती है जब जग जग के दाताद स्रीकिष्ण प्रकट होते हैं और भगवान के अवतार मतरा की गलियों में जो प्रिंदावन की गलियों में खेले बड़े और अब उनके कृष्ण भक्त आखको यहां तस्वीरों में जूपते वे नजार आ रहे हैं तो भगवान सिर्कृष्ण के आने की खुशी में दिल्ली में लोग इसकॉन मंदिर में जूम रहे हैं तो दिल्ली के इसकॉन मंदिर के बाद आईए आपको ले चलते हैं नुड़ा जहां इसकॉन मंदिर में काना भक्ती के रंग में बिखरे हुए हैं भक्त जन्माश्ट भी एक बहुत ही दूम गड़ागे का ती हो रहा है इस दिन आज हमारे किशन भगवान ने जुनम लिया था जिनका हम उनका बच्छों के रूप में उनका जुनम दिन बनाते हैं हाँ इस पर मुझे बहुत अच्छा लग रहे है कि मैं सामने से क्रिशन जी को देख पा रही हूं तो मेरे को अच्छा फिलिंग आ रही है बहुत जादा पिछले साल आनी पाये थे मतलब पिछले साथ कोवीड था इस वेसे हम लोग आनी पाये तो उतना अच्छा नहीं था तो देश के कोणे कोणे से क्रिश्चन जनवाश्न के तस्विर आ रही है आप देख रहे हैं किस तरह से लोग जस्में डूबे हैं अब आपको दिखाते हैं आठ तस्विरें देखे कैसे जम्मु कस्मीर से लेकर केरल तक हरे राम हरे किष्ण के जैकारों से मंदिर गूंज उठा गूंज रहे हैं मंदिरों को भव्य तरीके से सजाए गया है भगवा जनमाष्णु में कृष्ण भक्ति का एक और रंग तब नजर आता है जब गोविंदा मठकी तोड़ने के लिए जो राजमाईस करते हैं और जब बात दही हांडी उस्तों की हो तो फिर हमारे जेहन में तस्वीर उभरती है मुंबई की कोरोना संकट की वज़े से दो साल बाद मुंबई में दही हांडी का त्योहार पूरे जोश के साथ मनाया जा रहा है वहीं गोविंदाओं की टोली भी दही हांडी के लिए काफी जोश में नजर आ रही है कई मंडलों ने दही हांडी का आयोजन किया है लेकिन फोकस ठाने और दादर में हो रहे है दही हांडी पर है इसकी वज़ा है आयोजन से एक नास शिंदे और उद्धव ठागरे गुट का जुड़ा होना उद्धकूट शिंदे के गड़ ठाने में दही, हांडी प्रोग्राम का आयुजन कर रहे हैं तो वही इसके जवाब में सिंदे कूट दाधर और ठाने में दही, हांडी का आयुजन कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं किस तरह से दूर दरा से अच्छी अच्छी तस्विर आ रही हैं दई हांडी की और इसी को लेकर हमारे समधाता घाट कूपर से विश्वबोहन हमारे साथ जूड़ चुके हैं विश्वबोहन तमाम तरह के रंग आपने दिखाए और कई तरह की तस्विरें दिखाई सबसे बहले तो आपसे यही पूछना चाहूंगा कि आपको आज कैसा लग रहा है देखे अभी आज सुरुवात को मैंने दादार और वडली के साथ की थी अभी मैं मुंबई के ग्वाटको पर इलाके में हूँ जो बीजेपी विदायक राम कदम जी का इलाका है और वहां पर भब आयोजन हुए अभी कुछी देर पहले यहां पर महाराश्टा के मुक्यमंत्री एक नाज शिंदे और डिपी सीएम देवेंध वड़ावी दोनों यहां पर आगत रहे हैं और अभी देखिए महाराश्टा की एक एक्ट्रेस आई हुई है इसके अलाबाई से पहले कई और आकर आकर जा चुके हैं रंजीत और कुछ सीरियस के एक्टर और आक्ट्रेस भी आसे आकर जा चुके हैं शांग तक यहां पर कापी बड़े आयोजन होने वाले हैं कई बड़े एक्टर यहां पर आने वाले हैं इस मंडल को लेकर और इस मंडल के इनामी राशी की बात करें तो एक टिसलाख रूपए तक किया पर इनामXT रखा गया है क्या तक शेश्बरस भूम है मुंबई के बहुत ई आफ पॉपुलर यहां पर सभसे को एक है awful तम यहां पर सुना करवा रहे हैं महराश्णा के अलग अलग हिस्थे से और डिस्थे हरा घुए पूरा यहां पारातर गोविंदाओं के लिए इस पार खास तयारी की गए उनके लिए अलग अलग एक तो इंस्रोजन्स कवर दिया गया है एक एडवेंचर एस्वोर्ट्स के तौर पर इसे शामिल किया जा रहा है तो इस तरह से तमाम ऐसी चीजों दी जा रहे हैं इसको एस और जिस तरह से बनाया जा रहा है आप उस तरह देख सकते हैं कई गाड़ियों से अलग अलग हिस्से से माराश्रा के गोविंदा यहां पर आ रहे हैं और लगतार वो हुझून आ रही है और यह पोग्राम रात के 12 वज़े तक चलने वाला है और लगतार कोशिश कर रहे है गोविंदा की मटका तोड़े की और गोपोर्श की चारी है और दिल किये किस तरह की भीड़ है किस तरह से लोगों का उस्सा आए क्योंकि कापी समय बाद दो सार के बाद यह तीसरा साल है जाम यहां पर दैहानी को आयोजन करने की इसाज़त मिलिया और यही वज़े कि जो आरे साथ कैमरामین जीते हैं तो मोरे के साथ 1 800 देश के लिए चलिए शुक्रिया विसमवनל इस तमाम जानकारी को देने की लिए तो आफ देक सकते हैं किस तरह से मुंमझ जो शखरोज देखने कोमिल रहा है जो कृष्ण रक्षा मंतरी राधना सिंग ने भी ट्वीट करके देश वासियों को बढ़ाई दी। जो अब तक आपने जश्न देखा, जो जोस देखा, जो हर्स, जो उल्लास देखा, ये नजारे करीब तीन साल बाद देखने को मिल रहे हैं। जब स्वेक कोरोना हुआ है, लोगों ने दूरी बनाने शुरू कर दी थी, जिसके चलते त्योहारों में सबसे ज़्यादा असर पड़ा। लेकिन अब की बार त्योहारों का अकेलापन खत्म हो गया है, और लोग जनमाश्मी के मौके पर जम कर जस्न मना रहे हैं, जिसके चलते बाजार भी गुलजार हैं और दुकानदारों की भी खूब बिक्री हो रही है। एक रिपोर्ट। इसे लेकर लाइटिंग सभी तरह की डेकोरेशन के आइटेम की भी डिमांड काफी ज़्यादा बड़ी है, लाखों के इनाम जीतने के लिए गुविंदाओं के पास जरूर मौका होता है, लेकिन इस बार भी काफी ज़्यादा उत्सा है, अनिया हर तरह से लोगों के पास इस लेकर अपने तैयारिया महत पहले से शुरू कर दीती, और इस बार हमने फूल मंडियों में भी देखा, वहाँ पर भी जो डिमांड है काफी ज़्यादा है, जहां आम दिन पे जो विक्री होती है, उसके मुकाबले तीन से चार गुना ज़्यादा विक्री हुई है, कनहिया का आगमन हो गया है, और अब फूट रही है दही हांडी, धोल बज रहे हैं और गा रहे हैं लोग गोविंदा आला रे आला, गट दो वर्षों से इस उत्सव पर लगाम लगी हुई थी, कोविट का संक्रमन रोकने की कोशिश में इस सेलिब्रेशन से लोग दूर है लेकिन लोग जितने दूर थे उतना ही उत्सा इस बार ज्यादा रिखा, बाजारों में गोविंदा की टी-शर्ट से लेकर फूलों के लिए डिमांड काफी ज्यादा रही हालांकि डेकोरेशन के समान के दाम में 10% का उच्छाल भी आया है, इसी त्योहाल पर डीजे, डेक जन्माष्ट में स्पेशन टी-शर्ट खूब विके, फूलों के ही बात करें तो इस बार विक्री सामान्य दिन के मुकाबले चार गुनाल ज्यादा रही महराष्ट सरकार में भी इस बार कोई कमी नहीं रखी लेकिन इस बार जो लोग हांडी फोर्में के लिए यूमन पिरमिट बनाते हैं, उनके लिए भी किसी आक्सिदेंट होने पर 5 लाख से 10 लाख रुपे तक की आर्थिक सहायता का वादा किया गया था अस्पतालों में भी खास इंतिजाम किये गए थे, यूमन पिरमिट बनाने वालों को महराष्ट में गोविंदा भी कहा जाता है और ऐसी ग्रुप की आर्थिक सहायता के लिए कई अलान किये गए इन ग्रुप्स को भी दो साल के अंतिराल के बाद फिर से शेथ में आने में यानि फिट ठोटने में समय लगा और पिछली देर महीनों से इनकी ट्रेनिंग चल रही थी और बाजारों में भी अब इस रिस्पॉंस के बाद यह उम्मीद है कि इसी तरह के उत्सा को गरनेश ओत्सव में भी देखा जाएगा खुश्बतिवारी इजिनासोदेश और अब बाद बाजार की